नमस्कार मित्रों, अभियान सिविल सर्विसेज में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि हमारा टेस्ट कार्यक्रम आप लोग क्यों ज्वाइन करें, क्योंकि कई फ़ोन कॉल्स हमारे पास आ रहे हैं लगातार कि आपका टेस्ट प्रोग्राम जो है वो काफ़ी कॉस्टली है, तो खास करके आरओ ए आर ओ के लिए। तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि हम लोगों की फ़ीस है 2500, आपके 15 टेस्ट होंगे इसमें, जिसमें से 7 हो चुके हैं। और अन्य कोई भी अन्य चैनल भी चल रहे हैं, शायद उन लोगों का कहना है कि कोई 750 रुपये लेता है, कोई 450 रुपये लेता है। तो मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि ये लोग क्या करते हैं, मुझे तो नहीं पता ये लोग क्या कर रहे हैं या कैसे करते होंगे इतने कम पैसे में। समस्या यहाँ पर यह है कि मूल्यांकन आपका सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यहाँ पर देखिए, मैं दिखाऊंगा, ये पंकज साहू जी हैं जिन्होंने बहुत ही खूबसूरत निबंध लिखा है, जो कि कंटेंट हम किसी का शो नहीं करते हैं, लेकिन इनसे अनुमति लेकर के मैंने ये कुछ चीज़ें आपको दिखाने का प्रयास किया है। पंकज जी से हमारी बात हुई है। प्राकृतिक आपदाएं मानवता को एक चेतावनी है कि उन्हें पृथ्वी का अत्यधिक दोहन करना बंद करना होगा। ये किसी का स्टेटमेंट है, लोरा ए आर का, और इनकी प्रस्तावना भी बड़ी बेहद खूबसूरत है। तो हम लोग क्या करते हैं, जो हमारी टीम है, हम लोग प्रत्येक पैरा को, प्रत्येक लाइन का मूल्यांकन करते हैं और कमेंट्स भी देते हैं। और एक वैज्ञानिक फॉर्मेट है हम लोगों का, निबंध के लिए अलग है और सामान्य अध्ययन के लिए अलग है। इन्होंने <clears throat> आ, हमारा UPPCS Mains का ज्वाइन किया है और कुछ लोग आरओ के लिए भी लिख रहे हैं जिनका मूल्यांकन हो रहा है लगातार। तो इसमें बहुत समय लगता है, आपको शायद ना पता हो, मैं बता दूं, यहाँ पे 400 से 500 रुपये पर कॉपी लिया जाता है अगर अच्छा मूल्यांकन कराना है तो 400 से 500 रुपये मुखर्जी नगर में जो अच्छे टीचर हैं या अच्छे लोग हैं जो कॉपी चेक करते हैं, जो मुख्य परीक्षा और इंटरव्यू दे रहे हैं। तो हमने कुछ गाइडलाइन बनाई है जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विभिन्न विशेषज्ञों से और प्रोफेसर से पूछ के, जैसे वो कॉपी आयोग की चेक होती है, उसी आधार पे हमने कुछ मूल्यांकन का एक फॉर्मेट बनाया हुआ है, उसी के आधार पे हम तय करते हैं। जैसे मैंने इनका ये चेक हुआ है कॉपी, तो लास्ट में देखिए हर पैरा पे आपको कमेंट्स होगा, जहाँ पे अच्छा होगा आपको अच्छा भी बताया जाएगा, जहाँ गलतियां करेंगे आप, समाधान कहाँ लिखना है, सुझाव कहाँ देने हैं, कहाँ पे कारण एक साथ लिखने हैं, ये सारी जानकारी हम लोग दे देते हैं आपको। तो आपके पास कंटेंट होते हुए भी प्रभावी निबंध क्यों नहीं लिख पाते हैं या कोई भी ऐसे नहीं लिख पाते हैं, उसके लिए हम लास्ट में आपको दिखाना चाहेंगे।
ये देखिए, ये हर पॉइंट पे आपको कुछ अंक होते हैं जो आयोग भी देता है और हम लोगों का भी एक ये निर्धारण है कि प्रस्तावना कैसी होनी चाहिए, तो आपने उसमें क्या-क्या गलतियां की हैं। शुरुआत अच्छी लेकिन प्रभावी भी होनी चाहिए, साथ ही पूरे निबंध का ढांचा को कोशिश करें समाहित करें। बेहद सराहनीय और स्वागत योग्य, परंतु समायोजन और क्रमबद्धता का बिखराव है विषय वस्तु के लिए। प्रस्तुतिकरण कैसा हो आपका, उसके बारे में हम बताते हैं। आंतरिक संबद्धता कैसी हो उसके बारे में बताते हैं। भाषाई क्षमताएं, निष्कर्ष। ऐसे ही सामान्य अध्ययन के लिए अलग क्राइटेरियाज हैं और आरओ के लिए और यूपीपीसीएस के लिए लगभग सेम ही क्राइटेरिया है निबंध की। शब्द सीमा उसमें 700 रहती है, इसमें 600 है। ऐसे ही और भी कॉपियां हैं, जैसे ये श्रुति शर्मा की कॉपी है, इन्होंने काफ़ी अच्छा निबंध लिखा हुआ है, विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना आयुष्मान भारत। तो इस पे भी इनका मूल्यांकन होता है, तो इसमें काफ़ी समय लग जाता है। समय इन द सेंस कि एक घंटे से कम नहीं लगता है एक निबंध चेक करने में। तो इसको चेक करने में जब समय लगेगा तो वो उसके लिए आपको फीस बढ़ानी ही पड़ेगी और वो बहुत ही लॉजिक मिनिमम फीस हमने चार्ज की है। देखिए, इनको भी सारे पॉइंट्स पे सारे जो क्राइटेरिया हैं उस पे सलाह दी जाती है अंतिम पेज पे। और ऐसे ही एक और हैं, उनका हम दिखाना चाहेंगे, कविता जी हैं, इन्होंने भी काफ़ी अच्छा लिखा है, लेकिन इसमें कुछ गलतियां हुई हैं, जैसे अंग्रेजी शब्दों का उपयोग नहीं करना होता है, तो उस पर भी प्रस्तावना थोड़ा लंबा करें और अगर आप पैरा में नहीं लिख रहे हैं तो सभी पक्ष आपके पास होने चाहिए। अगर सभी पक्ष नहीं हैं तो आप पैरा में ही लिखें और हेडिंग डाल करके लिखने के लिए आपके पास सभी पक्ष होने चाहिए, जब जो कि किसी भी छात्र के पास होता नहीं है। इनको भी हर मुद्दे पे देखिए कैसे कैसे आंसर को लिखें, क्या क्या गलतियां की हैं आपने। ये सारे पॉइंट्स जब करने होते हैं, जो सारे बिंदुओं पे अगर हम आपकी आपका मूल्यांकन करें तो जाहिर सी बात है कि कॉस्ट बढ़ ही जाएगी। तो आप लोग बार बार ये कह रहे हैं, कुछ हमारे पास सैकड़ों फ़ोन आए कि सर आपका जो है कॉस्ट बहुत अधिक है। तो कॉस्ट के अलावा आप लोग देखिए, कॉस्ट अधिक नहीं है, अगर हम लॉजिकली देखे जाए तो बहुत ही कम ले रहे हैं। बाकी और लोग क्या करा रहे हैं वो मैं नहीं जानता, लेकिन इससे आप लोग अपना मूल्यांकन करवाइए। निबंध जानना ज़रूरी नहीं है, आप कंटेंट आपको कहीं भी मिल जाएगा मार्केट में, या हमारा ही कंटेंट ले लेंगे आप लोग, लेकिन उसका उपयुक्त मूल्यांकन हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, आप क्या गलतियां कर रहे हैं वही एग्जाम में जा कर के करेंगे। तो बहुत सारे लोग हैं ऑफलाइन लिखना चाह रहे हैं, तो हम समय एक वीडियो के माध्यम से शाम में बता देंगे या ग्रुप में कर देंगे मैसेज, जिसके आधार पे। तो ये 2500 अगर हम मान लीजिए 10 टेस्ट आपका चेक कर रहे हैं आपका जो लिखित का है, चलो ऑब्जेक्टिव के लिए तो हम नहीं बहुत ज़्यादा कुछ करते चार्ज, लेकिन अगर आप दस टेस्ट हम चेक कर रहे हैं आपके तो कम से कम पाँच हज़ार की कॉस्ट आनी चाहिए। उसका भी हमने आधा किया है, यहाँ पे पच्चीस सौ रखा है। और जो लोग कम पैसे ले रहे हैं पता नहीं कैसे वो चेक करते होंगे, ये तो वही जाने, लेकिन हम लोगों के मूल्यांकन का तरीका और कॉस्ट जो है एफिशिएंट है। तो अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर लें। हमारा ये तरीका है, यूपीपीसीएस के लिए भी मुख्य परीक्षा कार्यक्रम शुरू है, जिसमें निबंध का एक टेस्ट हो गया है, कल एक और टेस्ट होगा पेपर टू से। तो कंटेंट वगैरह आप लोग अपना रेडी कर ले, लेकिन मूल्यांकन जरूर करा लें। हमारे यहाँ नहीं, नहीं तो हमारे यहाँ नहीं करवा पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, कोई भी दोस्त मित्र हो या जो भी जानकार हो, मुख्य परीक्षा दो चार बार लिखा हो, उससे भी अपने कॉपी का मूल्यांकन करा लें। वही मेन फायदा होता है, नहीं तो लिखते तो सभी लोग अच्छा है, अपने जानने में कोई बुरा तो लिखता नहीं है, सभी लोग अच्छा ही लिखते हैं। और लेकिन दूसरे के परिप्रेक्ष्य में, दूसरों के परिप्रेक्ष्य में वो कैसा लिख रहे हैं वो जानना बहुत बेहद ज़रूरी होता है। तो आप अपने दोस्तों से, कोई भी सहयोगी हो, सीनियर हो, उनसे कॉपी ज़रूर चेक करवाएं। खास करके जो लोग मुख्य परीक्षा लिख रहे हों वो भी यूपीएससी आदि की, या लेखन शैली उनकी अच्छी हो, सारे एस्पेक्ट क्लियर करते हो वो, उनका खुद देख लीजिए आप लोग दो चार लेखनी जी, जो अच्छा लिखते हो वो अच्छा चेक जरूर करेंगे। मित्रों ये सूचना देनी थी, काफ़ी मैसेजेज आ रहे थे। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। हाँ, एक और सूचना है, जो फॉर्म भरने में समस्या हो रही है आर ओ आर ओ की, तो मैं कल तक सारे डाउट्स जो है आपको क्लियर करके, आर ओ आर ओ के फॉर्म में काफ़ी समस्याएं आ रही हैं। पहला तो एड्रेस वाली समस्या है, एड्रेस जो है मदर ओरिजिन एड्रेस जो पूछा है उसके लिए समस्या हो रही है। दूसरा है कि डॉक्यूमेंट्स जो आपके निकले हुए हैं, पासिंग सर्टिफिकेट्स टेंथ का और ट्वेल्थ का, उसके लिए क्या है समस्या, तो मैं अभी भी फॉर्म मैं खुद ही नहीं भर पाया हूँ। और डॉक्यू उसमें क्या भरना है, आपके फाइनल ईयर के सब्जेक्ट्स क्या क्या भरने हैं, तो मैं खुद ही फॉर्म भर लूँगा। कल शाम तक मैं सारे अपडेट्स दे दूंगा कि कहाँ कहाँ समस्या हो रही है। शुरू का जो समस्या थी वो पिछले वीडियो में आप देख सकते हैं कि <clears throat> ट्रांजैक्शन आईडी कौन सा डालें। तो तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।